रुद्राक्ष का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। शास्त्रों में रुद्राक्ष को भगवान शिव का ही रूप माना जाता है। मान्यता है कि रुद्राक्ष को धारण करने वाले लोगों के जीवन में सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। जो लोग रुद्राक्ष धारण करते हैं उनके ऊपर भगवान भोलेनाथ की विशेष कृपा रहती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान शिव के आंसुओं से हुई है। रुद्राक्ष धारण करने से धार्मिक ही नहीं बल्कि स्वास्थ्य लाभ भी होता है। रुद्राक्ष कई प्रकार के होते हैं। इन सभी रुद्राक्ष की अपनी एक अलग ही महिमा होती है। रुद्राक्षों में 11 मुखी रुद्राक्ष की भी अपनी महिमा है। महाशिव पुराण के अनुसार इस 11 मुखी रुद्राक्ष को अपनी शिखा यानी बालों में बांधने से या गले में धारण करने से उच्च पद की प्राप्ति होती है। व्यक्ति राजा के समान सुख भोगता है। व्यक्ति का मन शुद्ध रहता है। चलिए आज जानते हैं 11 मुखी रुद्राक्ष धारण करने से लाभ और किन राशियों को ये रुद्राक्ष धारण करना चाहिए और इसकी पहचान क्या है। 11 मुखी रुद्राक्ष का महत्व। रुद्राक्ष में एक अनोखी तरह का स्पंदन होता है जो सुरक्षा कवच का काम करता है। इसलिए जो भी व्यक्ति रुद्राक्ष धारण करता है उसे ये नेगेटिव ऊर्जा से बचा कर रखता है। हिंदू धर्म में रुद्राक्ष के पेड़ और रुद्राक्ष के दाने दोनों का ही महत्व है। लगभग सभी हिंदू ग्रंथों में रुद्राक्ष का जिक्र देखने को मिलता है। जन्म कुंडली में जब मंगल ग्रह खराब होते हैं तो व्यक्ति गुस्सैल और चिड़चिड़ा हो जाता है। साथ ही उसकी विवाह आदि में भी बाधाएं आने की संभावना है। यदि आपके साथ भी ऐसा ही कुछ है तो इस समस्या से मुक्ति और सुखी वैवाहिक पाने के लिए 11 मुखी रुद्राक्ष मंगलवार के दिन सफेद धागे में गले में धारण करें। इस 11 मुखी रुद्राक्ष को धारण करने वाले व्यक्ति के अंदर नेतृत्व गुणों का विकास होता है, यानी ये व्यक्ति को नेतृत्व की क्षमता प्रदान करता है। 11 मुखी रुद्राक्ष हर प्रकार के संकट, क्लेश, उलझन समस्याओं को दूर करने में सक्षम है। इसके साथ ही पराक्रम, साहस और आत्मशक्ति को बढ़ाता है। घर में किसी भी प्रकार की बाधा हो, जैसे भूत प्रेत, देवी बाधा, शत्रु भय आदि हो तो आप 11 मुखी रुद्राक्ष को अपने पूजा कक्ष में रखकर उसका नियमित पूजन करें तो शीघ्र ही लाभ मिलेगा। जिस स्त्री को संतान नहीं हो रही है उसे 11 मुखी रुद्राक्ष गले में धारण करने से चमत्कारिक लाभ मिलता है। मंगलवार के दिन 11 मुखी रुद्राक्ष धारण करने से मंगल दोष से भी मुक्ति मिलती है। साथ ही 11 मुखी रुद्राक्ष के दाने को सुमेरु के रूप में 5 मुखी रुद्राक्ष की माला में लगाकर धारण करना भी उत्तम बताया गया है। रुद्राक्ष को धारण करने के लिए लाल धागे का उपयोग करना चाहिए। वैसे तो रुद्राक्ष कई प्रकार के होते हैं, लेकिन असली और नकली रुद्राक्ष की पहचान करना काफ़ी मुश्किल है। आइए जानते हैं आप 11 मुखी रुद्राक्ष की पहचान कैसे कर सकते हैं। 11 मुखी रुद्राक्ष को 11 धारियां होती है। ये धारियां स्पष्ट नजर आनी चाहिए, तभी रुद्राक्ष को असली माना जाता है। मीन राशि के जातकों के लिए 11 मुखी रुद्राक्ष धारण करना अति शुभ माना जाता है।
एकादशमुखी अथवा 11 मुखी रुद्राक्ष को हनुमान जी की कृपा प्राप्त है। एकादशमुखी रुद्राक्ष के धारक को हनुमान जी जैसे गुण प्राप्त होते हैं, जैसे बात करने की कुशलता, आत्मविश्वास, तेज बुद्धि, शारीरिक बल आदि। योग और तंत्र से जुड़े व्यक्तियों के लिए भी यह बहुत लाभकारी है। साथ ही ये रुद्राक्ष रक्षा प्रदान करता है। औषधि के रूप में भी ये दिव्य बीज पेट, हृदय, लीवर संबंधी रोगों के उपचार में सहायक होगा। 11 मुखी रुद्राक्ष की अभिमंत्रण क्रिया केवल सोमवार, शुक्रवार अथवा एकादशी के दिन ही करनी चाहिए। एक घी का दीपक जलाकर उसको रोली रंगे हुए चावल पर रखें, उसके सामने रुद्राक्ष रख दें। तत्पश्चात रुद्राक्ष को गंगा जल व दूध से परिमार्जित करें। रुद्राक्ष पर रंगे हुए चावल छिड़कते हुए हनुमान जी का ध्यान करें। ध्यान के बाद मंत्र को पढ़ते हुए चंदन, बीलपत्र, गंध, इत्र, दूध व दीप से पूजन करें। पूजन के बाद उपरोक्त मंत्र से 11 बार जाप करके हवन करें। तत्पश्चात हवन अग्नि के 11 बार परिक्रमा करके रुद्राक्ष को गले में धारण करें। दर्शकों, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को घंटे आइकन के साथ जरूर सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।